बॉलीवुड इंडस्ट्री के स्टार राइटर की जोड़ी सलीम जावेद की डॉक्यूमेंट्री कल launch की गई और इस दौरान ये बातें सामने आई कि किस तरह से सलीम जावेद ने अपने ज़माने में इंडस्ट्री को डोमिनेट किया था, राइटर्स को इंडस्ट्री में बड़ी इज्जत दिलवाई, फिल्मों में उन्हें क्रेडिट मिलने लगा और हाईएस्ट पेड राइटर्स ये थे, इवन सुपरस्टार से भी ज़्यादा फीस ये राइटर की जोड़ी वसूलती थी। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से एक चीज़ बहुत तेज़ी से वायरल हुई कि जया बच्चन ने डॉक्यूमेंट्री trailer में सलीम जावेद को ब्रैट बताया, बेहुदा बताया। उसका जवाब salman khan ने दिया जो अभी काफ़ी वायरल हो रहा है। लेकिन इसी बीच अब सलीम जावेद और अमिताभ बच्चन को लेकर एक नई बात सामने आई है। कहा जा रहा है कि सलीम जावेद जो है वो कोई स्टार जोड़ी नहीं थे, कोई स्टार राइटर्स नहीं थे, उन्होंने तो बस इंग्लिश फिल्में कॉपी करके उन्हें हिंदी में बनाया, क्योंकि उस वक्त कॉपीराइट का इशू नहीं था, इसीलिए इनके ऊपर किसी ने उंगली नहीं उठाई। ये भी कहा गया कि सलीम जावेद की फिल्में इसलिए चली क्योंकि वो फिल्में अमिताभ बच्चन जैसे सुपरस्टार करते थे और अमिताभ का उस टाइम ऑरा ऐसा था कि वो किसी भी फिल्म में काम करे वो फिल्म हिट हो जाती थी, फिर चाहे वो फिल्म सलीम जावेद की हो या किसी टॉम डिक हैरी ने वो फिल्म लिखी हो। शराबी, लावारिस, कालिया, सुहाग, नसीब, गंगा की सौगंध, कई ऐसी फिल्में हैं जो सुपर हिट थी और ये फिल्में सलीम जावेद ने नहीं लिखी। अमिताभ बच्चन का क्रेज ही ऐसा था कि कोई भी फिल्म उनकी आती थी, लोगों को इंतजार रहता था, लोग उन्हें देखने के लिए तरसते थे, उनकी फिल्में हिट हुआ करती थी। अमिताभ बच्चन नहीं होते तो सलीम जावेद कौन? कोई नहीं। सलीम जावेद अपने दम पर आज एक हिट फिल्म की कहानी नहीं लिख सकते हैं क्योंकि उनकी सारी फिल्में कॉपीड थी। तो बेसिकली सलीम जावेद हिट जोड़ी बने सिर्फ और सिर्फ बिग बी अमिताभ बच्चन के स्टारडम के कारण। सोशल मीडिया पर यह बात के आर के ने लिखी है और के आर के की ये पोस्ट बहुत तेज़ी से वायरल हो रही है। हालांकि के आर के की इस पोस्ट से कई लोग अग्री नहीं करते हैं। उनका कहना है कि हाथी मेरे साथी जैसी फिल्म में अमिताभ बच्चन नहीं थे, लेकिन वो फिल्म हिट थी। फिर सलीम जावेद ने जंजीर फिल्म लिखी। जंजीर फिल्म अमिताभ को दिमाग में रखकर लिखी ही नहीं गई थी, उसके लिए दिलीप कुमार साहब पहली चॉइस थे। धर्मपाल जी को इस फिल्म में लेने की बातें चल रही थी, लेकिन जब इन सुपरस्टार्स के साथ ये फिल्में नहीं बना पाए तब जाकर अमिताभ बच्चन को इस फिल्म में मजबूरी में लेना पड़ा और ये फिल्म सुपरहिट हुई और इस फिल्म ने अमिताभ बच्चन को स्टारडम दिलाई थी, ये सब जानते हैं। क्या आप भी अग्री करते हैं कि अमिताभ बच्चन की वजह से सलीम जावेद है या सलीम जावेद की वजह से अमिताभ बच्चन अमिताभ बच्चन बने?